नमस्कार बच्चों, आप सभी लोग का स्वागत है आज के all India speed test discussion में। तो जिसमें आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ST number 04 maths का सेक्शन। तो चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं। कॉपी कलम लेकर बैठ जाइए भाई, और जो क्वेश्चन हो गए हैं उनको ये बेहतर विकल्प को देखिए, अगर कोई बेहतर विकल्प मिल रहा है, बेहतर तरीका मिल रहा है, और जो नहीं हुए हैं उनको तो ध्यान से आपको देखना ही है। पहला सिंप्लीफिकेशन से शुरुआत करते हैं हम लोग। हम्म। तो चलिए देखा जाए तो चार बटे पंद्रह, पंद्रह से अगर इसको हम कैंसिल करें बेटा तो पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह छक्का नब्बे, और ये बारह से बारह चौका अड़तालीस, ठीक है। तो इधर आ जाएगा आपका छब्बीस गुणे चार अस्सी, छः चौके चौबीस, तो छः चौके चौबीस और चार दूनी आठ दो दस, एक सौ चार ये आ जाएगा, और ये दो सौ अस्सी आ जाएगा, और is equal to two plus one three, question mark की जगह एक्स। तो ये बेटा थ्री एक्स बराबर कितना आ रहा है, इन दोनों का सम आ रहा है कि नहीं, तीन सौ चौरासी, और एक्स बराबर कितना, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन अट्ठे चौबीस, तो वन ट्वेंटी एट आ जाएगा आपका, ठीक है ना। तो पहले वाले क्वेश्चन का आंसर वन ट्वेंटी एट। हाँ, दूसरा वाला चले हम लोग, नेक्स्ट वाला। तो सेवन परसेंट, परसेंट का मतलब एक बटा सौ होता है, तो ये कैंसिल कर दो, ठीक है ना। एक सौ पच्चीस परसेंट को हम एक सौ पच्चीस बटा सौ लिख लेंगे, पच्चीस पंजे पच्चीस चौका सौ, पाँच बटे चार, इसको पाँच बटे चार लिख लिया, तो ये सात सत्ते उनचास हो गया, प्लस पाँच बटे चार ऑफ एक्स, एक्स को हम क्वेश्चन मार्क, क्वेश्चन मार्क को एक्स कर लेते हैं, इज इक्वल टू हंड्रेड, ठीक है ना। तो बस अब सिंप्लीफाई करिए, उधर ले जाइए, तो ये हो जाएगा five by four x is equal to fifty one, उनचास घटा के, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा दो सौ चार बटे में पाँच, तो ये हो जाएगा पाँच बट्टे चालीस, ठीक है ना। एक मिनट, पाँच चौके बीस, नॉट अट्ठे अट्ठे चालीस, पाँच चौके बीस, ठीक है ना, पाँच चौके बीस, एक मिनट, फिर जीरो बढ़ाएंगे ना, पाँच अट्ठे चालीस, देख लो एक बार कहीं गड़बड़ी तो नहीं हुई। उनचास अगर घटाए तो वहाँ पचास और एक इक्यावन हो जाएगा, और यहाँ पाँच बटे चार है तो वो चार बटे पाँच हो जाएगा, चार और पाँच चौके बीस बटे में पाँच, पाँच चौके बीस, फोर्टी पॉइंट एट। देख लो बेटा, कोई गड़बड़ी हो तो बताओ, ठीक है, देख लीजिए एक बार और सभी लोग चेक कर लीजिए क्वेश्चन नंबर टू को, मतलब फिफ्टी टू को, ठीक है। चलें आगे, तो यानी यहाँ पे क्या कर लेंगे हम लोग, नन ऑफ these को ले, ले लेंगे, ठीक है। चले अगला चलते हैं।
अगला स्क्वायर कर लीजिए। आप इसको a plus b a minus b भी कर सकते हैं। क्या है, a square minus b square है तो a plus b a minus b भी कर सकते हैं, लेकिन फिर वही है मल्टीप्लाई करना होगा, उधर चार सौ है तो हम लगा लेते हैं a square minus b square का फॉर्मूला, जो कि ए प्लस बी और ए माइनस बी होता है। ए की जगह सेवेंटी एट है, बी की जगह फोर्टी फाइव है, तो दोनों को प्लस करिए पहले, तो सेवेंटी एट प्लस फोर्टी फाइव करिए, आठ पाँच तेरह, एक, सात चार ग्यारह, एक बारह, एक सौ तेईस। फिर इसमें से माइनस करिए, आठ माइनस पाँच तीन और सात माइनस चार, ये भी तीन है, बराबर ये परसेंट और ये कट जाएगा तो ये फोर और क्वेश्चन मार्क की जगह एक्स हो जाएगा। तो मल्टीप्लाई ही करना पड़ेगा या स्क्वायर करके भी माइनस भी कर सकते थे, वो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ मल्टीप्लाई ही करना है, ठीक है ना। तो फोर एक्स बराबर क्या आ जाएगा, पहले तीन से मल्टीप्लाई करके जीरो बढ़ाएं तीस, तो तीन त्रिक के नौ, बारह तीन छत्तीस, थ्री सिक्स नाइन जीरो, फिर तैंतीस से फिर थ्री सिक्स नाइन आ जाएगा, फिर नाइन नौ छः पंद्रह, छः तीन नौ एक दस एक, फोर जीरो फाइव नाइन। तो फोर जीरो फाइव नाइन का मल्टीप्लिकेशन हो गया किसका, इन दोनों का। तो x बराबर कितना आ जाएगा, फोर जीरो फाइव नाइन अपॉन में फोर, तो चार एक कम चार, चार एक कम चार, चार चौके सोलह, चार सत्ते अट्ठाईस, चार पंजे बीस, एक हज़ार चौदह दशमलव सात पाँच। एक बार देख लो तो कुछ गड़बड़ी हुई हो तो एक बार चेक करो क्वेश्चन नंबर तीन में, ठीक है, देख लीजिए एक बार। तो ऑप्शन क्या लेकर जाएंगे, नन ऑफ this. Okay, या स्क्वायर करके भी माइनस कर सकते थे, पैंतालीस का स्क्वायर, सेवेंटी एट का स्क्वायर, नहीं उससे भी कर सकते थे। तो मैंने a plus b a minus b लगा लिया है, ठीक है ना। एक और थोड़ा सा ये तरीका, अगर ये नहीं तरीका लगा तो ये भी दिमाग में रहे, ठीक। चले आगे, नेक्स्ट वाला forty eight into twenty four, one twenty five percent of four eighty five, ठीक है, question mark is equal to, तो बेटा ये हो जाएगा, इसको तो हम क्या लिख लेंगे, पाँच बटा चार लिख लेंगे, मल्टीप्लाई ही करना पड़ेगा। देखो ये क्या हो जाएगा, चौबीस चौका छियानवे, नौ सौ साठ, ठीक है ना, और आठ गुणे चौबीस, एक सौ साठ में आठ चौके बत्तीस, वन नाइन्टी थ्री, तो ये हो जाएगा तीन नौ छः पंद्रह एक नौ एक दस एक ग्यारह सौ तिरपन। और ये चार से काटने के बाद पाँच मल्टीप्लाई करना या पाँच पहले मल्टीप्लाई ही कर दीजिए, तो चार एक कम चार, चार दूनी आठ, चार एक कम चार दशमलव चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, और पाँच से मल्टीप्लाई करिए तो पाँच पच्चे पच्चीस, पाँच दूनी दस, दो बारह एक, पाँच एक छः, बारह पंजे साठ। अब इनको जोड़ दीजिए तो ये फाइव हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, दशमलव छः तीन नौ, और ये पाँच, और ये छः एक सात one, one seven five nine point two five. ये तो बहुत कम आ रहा है, बीच में माइनस है, अच्छा बीच में क्या है, माइनस है, हमने प्लस लगा दिया है।
बीच में क्या है बेटा, माइनस है, तो ये हो जाएगा पाँच, ये हो जाएगा सात दशमलव, अब ये छः हो जाएगा, चार चार हो जाएगा और पाँच, five forty six, five forty six point seven five. एक बार कैलकुलेशन चेक करिए, five forty six point seven five आ रहा है कि नहीं, sorry five forty five point seven five आ रहा है कि नहीं, ये फोर्टी फाइव हो रहा है यहाँ पे, वो पाँच आ जाएगा, ये कैरी गया था ना, five forty five point seven five, ये कैरी गया था, उसको ध्यान नहीं दिया, ध्यान दो। तो ये पाँच आ जाएगा और नौ माइनस दो सात आ जाएगा, फिर यहाँ बारह, बारह माइनस छः छः आ, बारह माइनस छः ना, अड़तालीस दूनी छियानवे, फिर आठ, एक बार और मल्टीप्लाई करके देख लें, कुछ गड़बड़ी तो नहीं हुई है भैया। आठ चौके बत्तीस, चार चौके सोलह, आठ दूनी सोलह बत्तीस, तैंतीस चौंतीस पैंतीस, तीन, चार दूनी आठ तीन ग्यारह, ये सही है। अब यहाँ डिवाइड करके देख लें, चार एक कम चार, चार दूनी आठ, चार एक कम चार, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, ठीक है, पाँच पच्चीस पच्चीस, दो, पाँच दूनी दस, दो बारह एक, पाँच और एक छः और बारह पंजे साठ, सही है। अब यहाँ पे अगर माइनस किया तो ये पाँच आएगा और नौ माइनस दो सात आएगा, यहाँ बारह, बारह माइनस छः, तो बारह माइनस छः ही तो होगा छः, बारह माइनस छः छः होगा, और यहाँ पे पाँच है, यहाँ पाँच आएगा। एक बार देख लो, मैं आपको ठीक से दिखा देता हूँ। अगर हम इसको पूरा देखें, ठीक है ना, क्योंकि मल्टीप्लिकेशन भी सही है, फाइव टू है ये, अच्छा चार दूनी चार उठे बत्तीस, फाइव टू है भैया। एक मिनट, ये एक बार जब हो जाता है गड़बड़ तो एक बार हो ही जाता है। फाइव टू दशमलव, ये कितना आया था आपका, पाँच पच्चीस पच्चीस, अंदर से बारह एक, पाँच एक छः, बारह पंजे साठ, ठीक है ना, और ये माइनस में, अब सही है, ठीक है, ठीक है बेटा। तो ये कितना आ जा रहा है आपका, पाँच आ जा रहा है, ये सात आ जा रहा है, और ये, ये आपका ग्यारह, पाँच आ जा रहा है, छः पाँच ग्यारह, और चार माइनस चार ये हो जा रहा है, और पाँच, five forty five point seven five. Thank you, done, thank you for the patience, ठीक है ना। <laughs> एक बार जो छोटी सी चीज़ गड़बड़ हो जाती है तो गड़बड़ ही हो जाती है। चलिए, लर्निंग में तो लगा ही रहता है ये सब चीज़ें। हम्म, ओके, क्लियर है। मल्टीप्लिकेशन में रॉन्ग होगा, चार अट्ठे बत्तीस, दो ही आना था, उसको मैंने ध्यान नहीं दिया, ठीक है। आगे चलते हैं बेटा सभी लोग। अब इसको क्या है, मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो मल्टीप्लाई करेंगे one twenty five into sixty four का, तो पहले छः मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो पाँच छक, पाँच छक्का तीस, बारह छक बहत्तर, तिहत्तर चौहत्तर पचहत्तर, एक ज़ीरो और। अब चार मल्टीप्लाई करिए तो चार सौ पच्चीस का छः, चार सौ पाँच सौ, यानी ये आठ हज़ार आ जाएगा। आठ हज़ार माइनस पाँच पच्चीस पच्चीस और सात अट्ठे छप्पन, ये क्वेश्चन मार्क, ठीक है ना। तो इसमें से आप सब्ट्रैक्ट कर लीजिए तो ये पाँच आ जाएगा, नौ माइनस दो सात हो जाएगा, नौ माइनस छः तीन हो जाएगा और सात माइनस पाँच टू थ्री सेवन फाइव, ठीक है ना। कितना आ जाएगा, टू थ्री सेवन फाइव। हम्म, चलिए अगला चलें। ट्रेन ए जो है पोल को तैंतीस सेकेंड में क्रॉस कर रहा है और ट्रेन बी जो है उसी पोल को पचपन सेकेंड में क्रॉस कर रहा है। लेंथ जो ट्रेन ए की है तीन चौथाई है बी की, लेंथ तीन चौथाई है बी की लेंथ, यानी अब पोलो क्रॉस कर रहे हैं तो ट्रेन की डिस्टेंस, ट्रेन की लेंथ ही डिस्टेंस में आएगी। तो हमें रेशियो बताना है स्पीड का। स्पीड क्या होगा, डिस्टेंस अपॉन टाइम, यानी लेंथ अपॉन टाइम। तो स्पीड जो ट्रेन ए की है और स्पीड जो ट्रेन बी की है, तो लेंथ अपॉन टाइम कर देते हैं। टाइम हमें दिया हुआ है ट्रेन ए तैंतीस सेकेंड और ट्रेन बी पचपन सेकेंड, तो ये तैंतीस सेकेंड और ये पचपन सेकेंड। और आगे लिखा हुआ है ट्रेन ए का लेंथ थ्री फोर्थ है ट्रेन बी का, ये फोर है तो ये तीन हो जाएगा। रेशियो ही निकालना है, एक्स लगाना तो लगा लीजिए, ग्यारह से तीन बार, ग्यारह से पाँच बार, और ये एक एक कट जाएगा, पाँच संबंधे चार, स्पीड का रेशियो आ जाएगा। दोनों ही पोल क्रॉस कर रहे हैं ना, तो ट्रेन की लेंथ ही जो है, ट्रेन की लेंथ जी, ट्रेन की जो लेंथ है वही आपका डिस्टेंस में आ जाएगा, क्योंकि दोनों ही पोल क्रॉस कर रहे हैं, ठीक है ना। आगे चलते हैं। फिफ्टीन ईयर्स एगो अनिल की एज नाइन बाई टू है, आ, अनिल की एज नाइन बाई टू है सुधीर की, क्यों क्या पंद्रह साल पहले, तो पंद्रह साल पहले अनिल की एज नाइन बाई टू है सुधीर की एज की। आगे क्या लिखा है, रेशियो प्रेजेंट एजेस का दे दिया इन्हीं का, अनिल का और सुधीर का, और ये कितना दे दिया, बारह संबंधे पाँच। आगे find the average of their present age, average निकालना है प्रेजेंट का। तो बेटा ये बताएं, यहाँ पर पंद्रह साल का गैप है ना, और यहाँ पर भी पंद्रह साल का गैप है, यहाँ रेशियो में गैप तीन का, यहाँ पर भी तीन का है, तो जो सेम होना चाहिए वो ऑलरेडी सेम है, जो सेम होना चाहिए वो ऑलरेडी सेम है। तो हम क्या कहेंगे, पंद्रह साल इक्विवेलेंटी रेशियो में कितना है बेटा, पंद्रह साल इक्विवेलेंटी रेशियो में तीन है। अब हमें निकालना क्या है, एवरेज ऑफ प्रेजेंट एजेस। तो प्रेजेंट का टोटल कितना है, बारह पाँच सत्रह। एवरेज के लिए कितने लोग का एज है ये, दो लोगों का, तो डिवाइड बाई टू कर दो, ठीक है ना, डिवाइड बाई टू, तो ये हो जाएगा आपका तीन पचे पंद्रह, सत्रह पचे पचासी, पचासी का आधा आंसर आ जाएगा हमारा। तो ये हो जाएगा forty two point five years average present का, फोर्टी टू पॉइंट फाइव ईयर्स, ठीक है। तो ये गैप वाले से हो गया। हम्म, आगे चले।
अब यहाँ क्या है, सिक्स हंड्रेड सात सौ आठ हो जाता है तीन साल में at a certain rate of simple interest. तो बेटा यहाँ से अगर हम लोग देखें तो 600 से 608 होने में 108 जुड़ रहा है इंटरेस्ट, यानी कि तीन साल का इंटरेस्ट और प्रिंसिपल का रेशियो अगर देखें तो तीन साल का इंटरेस्ट कितना है, 108, तो एक साल के इंटरेस्ट के लिए डिवाइड बाई थ्री कर दो, ठीक है ना, एक मिनट, डिवाइड बाई थ्री कर दो तो एक साल का इंटरेस्ट आ जाएगा। रेट के लिए हमें एक साल का ब्याज और प्रिंसिपल चाहिए ना, तो ये हो जाएगा। तो क्या करें, आ, तीन तिरिक के नौ, तीन छः का अट्ठारह, अब छः से डिवाइड कर दो तो ये सौ और छः आ जाएगा। प्रिंसिपल सौ ही रखो, अब प्रिंसिपल सौ है तो हर सौ में कितना बढ़ा रहे पाँच, तो इसमें पाँच बढ़ाकर कितना कर दिया, छः पाँच ग्यारह। तो अब प्रिंसिपल और एक साल के ब्याज का रेशियो कितना हो गया, सौ संबंधी ग्यारह। अब क्या कह रहा है, छः सौ अब कितना बन जाएगा, वही वही प्रिंसिपल कितना बन जाएगा, तो रेशियो में कितना है बेटा सौ। अब बेटा एक साल का कितना है, ओ ओ ओ ओ ओ ओ ये तो और आसान है, प्रिंसिपल वही है, ठीक है ना। इसको और आसान तरीके से करें, इसको और आसान तरीके से करें, क्योंकि आगे पढ़ा हमने सोचा प्रिंसिपल अलग है, प्रिंसिपल वही है। इसको और जल्दी देखो बेटा, ये बताओ अगर आपने रेट में पाँच परसेंट बढ़ाया है तो हर साल कितना एक्स्ट्रा मिलेगा सौ पर, पाँच, तो तीन साल में कितना एक्स्ट्रा मिलेगा, पंद्रह। तो एक्स्ट्रा जो इंटरेस्ट है, जो एक्स्ट्रा इंटरेस्ट है उसको पता कर लो। हाँ, तो तीन साल में कितना एक्स्ट्रा मिलेगा, प्रिंसिपल सौ है, सौ सौ की वैल्यू छः सौ है, तो पंद्रह की वैल्यू पंद्रह छक्का नब्बे रुपये एक्स्ट्रा मिलेगा। तो बस पिछले वाले अमाउंट में ये एक्स्ट्रा इंटरेस्ट जोड़ दो तो कितना हो जाएगा, बढ़े हुए रेट पे अमाउंट सात सौ अंठानवे रुपया, नब्बे और जोड़ रहे हैं तो सात सौ अंठानवे रुपया एक्स्ट्रा इंटरेस्ट बस निकाल लेना उस पाँच परसेंट की वजह का वजह से। अगर प्रिंसिपल बदला होता तो वो तरीका ठीक रहता, जो तरीका अभी लगा रहे थे हम, ठीक है ना, प्रिंसिपल अगर बदला होता तो ठीक है। चलें आगे नेक्स्ट वाला। अब यहाँ क्या दिया गया है देखो तो, present age A B C का रेशियो दिया हुआ है, प्रेजेंट एज का ए बी सी के प्रेजेंट एज का रेशियो सात चार सात ग्यारह है, और बी सी डी का दिया हुआ है, बी सी डी का दिया हुआ चौदह बाईस तैंतीस, चौदह बाईस और तैंतीस, ठीक है ना। तो ए बी सी डी का रेशियो क्या होगा, तो बेटा ये बताएं, यहाँ पर बी कितना है ऊपर वाले में सात और नीचे वाले में बी कितना है चौदह, दोनों सेम होना चाहिए, तो चौदह ऊपर मल्टीप्लाई सात नीचे मल्टीप्लाई, तो ये एक बार में कट जाएगा, ये दो बार में, तो दो मल्टीप्लाई करके चार दूनी आठ, सात दूनी चौदह और ये बाईस, और ये वाला तो वही रहेगा आपका एक मल्टीप्लाई होके चौदह बाईस और तैंतीस, ठीक है ना। तो ए बी सी डी उठाना है आपको, तो ए बी सी डी आठ चौदह बाईस तैंतीस, तो कितना हो जाएगा आठ चौदह बाईस तैंतीस, और किसी से कट रहा है?
नहीं, आठ चौदह बाईस चौंतीस, आठ चौदह बाईस चौंतीस, आठ चौदह बाईस तैंतीस, ऑप्शन नंबर थ्री। ठीक है ना, जो सेम होना चाहिए उसको सेम बना लिया गया है। ठीक है बच्चों, चलें आगे। नेक्स्ट, ये अगला वाला, एक कार जो है अपनी जर्नी साठ किलोमीटर पर आवर से तय करती है पंद्रह घंटे में। हम्म, अगर उसी डिस्टेंस को कवर करना हो नौ घंटे में तो बताओ स्पीड कार की कितनी बढ़नी, will have to increase, कितना बढ़ना चाहिए उसी डिस्टेंस को। डिस्टेंस कांस्टेंट है तो स्पीड और टाइम में इन्वर्स रिलेशन होगा। तो इनिशियल और फाइनल टाइम को अगर हम देखें तो पहले पंद्रह घंटे, अब नौ घंटे, तो इस टाइम का रेशियो तीन पचे पंद्रह, तीन त्रिक के नौ हो रहा है, तो स्पीड का रेशियो उलटकर तीन संबंधे पाँच हो जाएगा। ठीक है ना, पहले शुरू में स्पीड कितनी थी साठ किलोमीटर पर आवर, रेशियो में शुरू में स्पीड कितना है तीन। अब कह रहा है कितना बढ़ाया जाए, तो रेशियो में कितना बढ़ रहा है स्पीड दो, तो दो की वैल्यू निकाल लो तो चालीस किलोमीटर पर आवर बढ़ाना पड़ेगा। तो जो पिछली स्पीड है उसमें चालीस किलोमीटर पर आवर की बढ़ोतरी करनी है। बढ़ने के बाद का पूछेगा तो पाँच से मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है ना, तब सौ किलोमीटर पर आवर तब आता। ठीक है, चलें आगे, बोलो अगला चला जाए। राघव ने पैंतीस किलो गेहूं खरीदा है, पैंतीस किलो खरीदा है साढ़े बारह रुपये पर केजी के हिसाब से, पैंतालीस किलो साढ़े सोलह रुपये, मतलब सोलह रुपये पचास पैसे के हिसाब से, दोनों को मिला दिया तो किस रेट से बेचे कि ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट हो। तो हमें पहले क्या करना होगा, इफेक्टिव मतलब एवरेज कॉस्ट प्राइस निकालना होगा और मिक्सचर मिक्सचर का कॉस्ट प्राइस, जिसको हम एवरेज कॉस्ट प्राइस कह रहे हैं, मिक्सचर का कॉस्ट प्राइस निकालना होगा, मिक्सचर का परसेंट प्रॉफिट दिया, मिक्सचर का सेलिंग प्राइस निकालना है। तो एवरेज एवरेज कॉस्ट प्राइस या मिक्सचर का कॉस्ट प्राइस, तो पहले ये निकाल लीजिए, तो ये हो जाएगा तो साढ़े बारह रुपये के हिसाब से पैंतीस किलो, ठीक है ना, पर केजी ही निकालना है आपको, प्लस साढ़े सोलह के हिसाब से आपको पैंतालीस किलो की बात करा रहा है, और डिवाइडेड बाई टोटल केजी कितना हो गया, पैंतीस प्लस पैंतालीस, यानी टोटल केजी हो गया अस्सी। अब इन दोनों को क्या कर लो, मल्टीप्लाई कर लो, तो पैंतीस गुणे बारह फिर पैंतीस का आधा, या ये कहो साढ़े बारह कितना हो गया, एक बटे आठ, मल्टीप्लाई कर लो, एक सौ पच साढ़े बारह गुणे पैंतीस, और क्या कर सकते हैं मल्टीप्लिकेशन में, और कोई तरीका आएगा नहीं।
चलो फिर आधा जोड़ देंगे, बारह तीन छत्तीस, तीन सौ साठ, बारह पंजे, बारह पंजे साठ, तो ये चार सौ बीस हो गया। और फिर इसका आधा इसमें जोड़ दो तो आप हम अपने तरीके से मल्टीप्लाई करें, आप लोग अपने तरीके से देखिएगा। सत्रह दूनी चौंतीस, साढ़े सत्रह जोड़ दें तो ये हो जाएगा पाँच सात तीन चार, चार सौ सैंतीस दशमलव पाँच प्लस सोलह चौका चौंसठ, सोलह पच्चे अस्सी, आठ चार बारह, सात सौ बीस, पैंतालीस का आधा चौवालीस साढ़े बाईस, तो ये पाँच हो गया, दो हो गया, चार, seven, seven forty two point five. अब इन दो हम्म अब इन दोनों को जोड़ दीजिए तो ये पॉइंट फाइव ज़ीरो है, तो ये हो जाएगा सात दो नौ, सात दो नौ, नौ एक दस, तो चार तीन सात एक आठ, सात चार ग्यारह, ग्यारह सौ अस्सी बटे अस्सी, तो ये हो गया क्या आपका एक सौ अट्ठारह दशमलव आठ, ये हो गया कॉस्ट प्राइस। तो अब बारह बीस परसेंट का प्रॉफिट लेना है तो सेलिंग प्राइस निकाल लीजिए मिक्सचर का, तो मिक्सचर का सेलिंग प्राइस हो जाएगा एक सौ अट्ठारह बटे आठ गुड़े एक सौ बीस बटे में सौ, ठीक है ना। तो पंद्रह बट्ठा एक सौ बीस, पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच दूनी दस बीस, ठीक है ना। तो दो से दस बार, अब दो से दो पच्चीस दस, दो नौ अट्ठारह, नौ त्रिक सत्ताईस और पाँच तिहाई पंद्रह, सोलह सत्रह, सत्रह रुपया सत्तर पैसे के हिसाब से, सत्रह रुपया सत्तर पैसा। कैलकुलेशन है थोड़ा सा, बाकी एलिगेशन भी लगा सकते थे लेकिन उसमें भी उतना ही एफर्ट जाएगा। उन्होंने जानबूझकर कैलकुलेशन दिया हुआ है, वो तो उतना करना ही होगा। ठीक है बच्चों, चलें अगला वाला देखा जाए। हम्म देखो टाइम इन वर्क का है, पांच वर्कर, पांच वर्कर तीन दिन और साठ किलो गेहूं इसको वर्क में लो, आठ वर्कर पाँच दिन कितना केजी, यानी कि हमें वर्क निकालना है, ठीक है ना। पाँच तिहाई पंद्रह, तो पाँच और पाँच काट दो, तीन से दो बार क्रॉस मल्टीप्लाई करो, एक सौ साठ किलो टाइम एंड वर्क का। तो गेहूं का जो कलेक्शन है उसको वर्क में रखेंगे, जो गेहूं का कलेक्शन है उसको हम लोग वर्क में रखा जाएगा, ठीक है ना। आगे चलते हैं, बात करते हैं।
अगला क्या है, एक person two third of consignment consignment sorry two third consignment forty five percent का प्रॉफिट बेच रहा है, तो टू थर्ड का फोर्टी फाइव परसेंट और बाकी जो आपका कितना है वन थर्ड उसको माइनस पैंतीस परसेंट के प्रॉफिट बेच रहा है, तो ये इफेक्टिव परसेंट प्रॉफिट हो गया। ओवरऑल प्रॉफिट इतना है, what is the actual cost, सौ की वैल्यू निकालनी है, तो ये तीस परसेंट हो जाएगा और ये माइनस तीन एक का, अच्छा कटेगा नहीं, तो माइनस पैंतीस बटा क्या हो जाएगा तीन परसेंट, ठीक है ना। तो नब्बे में से पैंतीस को हटा दें, नब्बे में से पैंतीस को हटा दें तो पचपन, पचपन बटा तीन, तो ओवरऑल प्रॉफिट परसेंट कितना है one zero one zero three four, तो वन जीरो थ्री फोर पचपन बटे तीन की वैल्यू हो गई और कॉस्ट प्राइस निकालना है सौ की वैल्यू, तो ये पाँच से ग्यारह बार, पाँच से दो बार, ठीक है ना, और ये ग्यारह से कट रहा है, ग्यारह नवा निन्यानवे, ग्यारह चौक चौवालीस, ठीक है ना, तो ये हो जाएगा तीन ऊपर चला जाएगा, छः हो जाएगा, छः चौक के चौबीस, दो नौ चौक चौवन, पचपन छप्पन, five six four zero, five six four zero है क्या है, ठीक है ना। ये ध्यान रखना, ये लॉस था इसलिए माइनस रखा है, प्रॉफिट के लिए प्लस रखा है, तो प्रॉफिट को प्रॉफिट से डिवाइड करके सीपी सौ से मल्टीप्लाई कर दिया, अज्यूम्ड सीपी is hundred, ठीक है। चलें अगला, नेक्स्ट वाला। हम्म, प्रीति की मंथली इनकम भाई वन फोर्थ ज़्यादा है रमन रीमा से, प्रीति का रीमा से वन फोर्थ ज़्यादा है, यानी फोर है तो ये पाँच है, और रीमा का जो है एक बटे दस कम है सोनी से, रीमा का सोनी से एक बटे दस कम है, सोनी का दस तो नौ, ठीक है ना। अब दोनों में रीमा को पहले सेम बना लो, नौ ऊपर चार मल्टीप्लाई करके, नौ पच्चे पैंतालीस, नौ चौके छत्तीस, चार नीचे करके नौ चौके छत्तीस और ये चालीस, ठीक है ना। अगर डिफरेंस उनके मंथली इनकम का प्रीति और सोनू का पच्चीस सौ हो, तो ये पच्चीस सौ अगर हम लोग देखें, पच्चीस सौ देखें तो प्रीति और सोनी का डिफरेंस है, प्रीति और सोनी का, यानी कि पैंतालीस और चालीस का डिफरेंस है, ये पाँच की वैल्यू हो गई। आगे क्या लिखा है, रीमा की मंथली इनकम, रीमा का कितना है बेटा छत्तीस है, छत्तीस से मल्टीप्लाई करिए, ये पाँच बार कटेगा, ठीक है ना, और ये डबल जीरो हो ही गया, छः पंजे तीस, पाँच पंद्रह, पंद्रह और तीन अट्ठारह, अठारह हज़ार। चेक कर लीजिए। चलें अगला, ठीक है।
पेरीमीटर स्क्वायर का 96 है तो फोर ए बराबर 96। अगर हम प्रत्येक भुजा को ए माने तो ये 96 है, तो ए बराबर चार दूनी आठ, चार चौके सोलह। Area of the rectangle 16 less है एरिया ऑफ द स्क्वायर से, ठीक है ना, एरिया ऑफ रेक्टेंगल लेस है, तो एल बी 24 का square minus L B is equal to 16। किसका कम है, रेक्टेंगल का कम है। Length of the rectangle 28 है, तो ब्रेड्थ यहाँ से निकल आएगा। दिस इम्प्लाइज 576 माइनस, क्या दिया हुआ है, आ, area the length of the rectangle is 28, 28 into B आ जाएगा बराबर 16। तो यहाँ से ये हो जाएगा आपका इज इक्वल टू में छः सत्तर साठ, पाँच सौ साठ, फिर बटे में 28 जाएगा, बटे में क्या जाएगा 28 जाएगा, बी की वैल्यू आएगी 28 दूनी छप्पन, तो 20 सेंटीमीटर। क्या पूछा है, व्हाट इज द पेरीमीटर, किस इट्स पेरीमीटर, इट्स पेरीमीटर मतलब रेक्टेंगल का ही होगा और क्या, तो ये हो जाएगा two L plus B, L आपका 28 है और बी आपका निकाले हैं 20, तो 48 दूनी छियानवे, देख लीजिए भाई 48 दूनी छियानवे सेंटीमीटर, ठीक है, एक बार चेक कर लीजिए। अगला चलें, अखिलेश की मंथली इनकम 3/5 है रितेश की, अखिलेश और रितेश तीन संबंधे पाँच, रितेश की इनकम इतना है अखिल एक तरीके, तो ये बताओ 32,000 किसका है, रितेश का, रितेश का रेशियो में 5 है, किसका पूछा, अखिलेश का, अखिलेश कितना है 3 है। और ध्यान देना यहाँ मंथली वर्ड यूज हुआ है और पूछा एनुअल है, तो गुणे क्या करेंगे बेटा, 12 आप जरूर करेंगे क्योंकि ये मंथली इनकम आएगी, ठीक है ना, ओके, लाख में आ जाएगा फिर, तो सिंप्लीफाई कर लें, पाँच छक्के तीस, पाँच चौके बीस, डबल जीरो, बारह तीन छत्तीस, चौंसठ और छत्तीस को मल्टीप्लाई करो, छः चौके चौबीस, छत्तीस, चार तीन बारह तीन अड़तालीस, बावन, पाँच, छः त्रिक अठारह, आठ पाँच तेरह, तेईस, टू थ्री टू फोर पे दो जीरो, चार बारह तीन छत्तीस, चौंसठ, बारह तीन छत्तीस, छः चौके चौबीस, दो छत्तीस और बारह पचास, अच्छा पचास पाँच, ये टू थ्री जीरो फोर आएगा, two three zero four, two three zero four double zero, ठीक है ना। अब लाख के लिए पाँच खिसका दो तो तीन दो पाँच, तो two point three zero four lakh.
ठीक है, कैलकुलेशन अपने तरीके से कर लेना आप। हम्म, ओके, 2.304 लैक्स। ओके, अब क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, अब ये सब देखना है हम लोग को सीरीज हो रहा। तो पहले हम लोग डिफरेंस चेक कर लेते हैं, उसके बाद उसके पैटर्न को चेक करें। इसमें तो पिछले से कुछ अगला आना नहीं है। तो 5 9 18 34 95 डिफरेंस लिखते हैं बेटा। तो डिफरेंस में ये 4 आ रहा है, ये डिफरेंस में 9 आ रहा है, ये डिफरेंस में 16 आ रहा है। तो क्या दिख रहा है, स्क्वायर तो दिख ही गया आपको कि ये 2 का स्क्वायर है, ये 3 का स्क्वायर है, ये 4 का स्क्वायर है, तो यहाँ 5 का आना चाहिए और यहाँ 6 का आना चाहिए, यानी यहाँ 25 जुड़ना चाहिए और यहाँ 36 जुड़ना चाहिए। तो 5 4 9, 3 2 5 और 36 जोड़ के 9 6 15 1, 5 3 8 1 9 हो रहा है, तो 59 हो जाएगा आंसर। ठीक है ना, आंसर कितना हो गया, 59। चलें अगला वाला, नेक्स्ट वाला, what will come in place the question mark. Next वाला देखें तो पहले इस क्वेश्चन को लिख लिया जाए। 6 7 क्वेश्चन मार्क 51 208 1045। तो यहाँ पे क्या है, इंटू वन प्लस वन तो दिख ही रहा है, आगे चेक करते हैं इंटू टू प्लस टू हो रहा है कि नहीं, सात दूनी चौदह दो सोलह, क्या इंटू थ्री प्लस थ्री हो रहा है, सोलह तीन अड़तालीस तीन इक्यावन, ठीक है। तो इंटू फोर प्लस फोर हो रहा होगा और इंटू फाइव प्लस फाइव हो ही रहा है, चेक कर लो एक बार, तो हो रहा है, ठीक है ना, 16, ठीक है ना, स्ट्रेट फॉरवर्ड। आगे चलें, नेक्स्ट वाला 841 क्वेश्चन मार्क 1089 1225 1369 1521, ठीक है। तो इसमें क्या बनेगा, 841 तो है भाई, 29 का ही होता है ना वो 841, लेकिन इसमें कुछ पैटर्न बन नहीं रहा है आगे, ठीक है ना। 1089 1225, ए भैया कुछ ना कुछ तो दिख ही रहा है, सब स्क्वायर ही है क्या, परफेक्ट स्क्वायर लग रहे हैं ये सब। ये तो 29 का स्क्वायर है, ये अगर देखें thirty, thirty, thirty three, thirty three, thirty three का अगर देखें तो ये तीन त्रिक के नौ, तीन और सात, तीन, तीन, तैंतीस आ रहा है, और ये पाँच पैंतीस और ये सैंतीस का हो रहा है और सैंतीस और ये उनतालीस का हो रहा है। एक बार चेक कर लूँ मैं। हाँ सही है भाई। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, थर्टी वन का स्क्वायर। यहाँ पे क्या होना चाहिए, थर्टी वन का स्क्वायर। एक बार चेक कर लो बेटा, सब सही है बोलो। और थर्टी वन का स्क्वायर कितना होता है, नाइन सिक्सटी वन। मैंने कुछ गलती की हो तो देख लो एक बार, ठीक है ना। एक बार चेक कर लो सबका स्क्वायर सही है। ट्वेंटी नाइन का स्क्वायर वगैरह वगैरह सब आ रहा है। चला जाए। अगर आप डिफरेंस भी लेकर करते हैं ना तो भी आ जाता, इसमें डिफरेंस से भी हो रहा है अगर चेक करें तो। देखिए अगला, अब क्या है ये, आ, पहले लिख लेते हैं फिर सोचते हैं। बारह सौ, चार सौ अस्सी, एक सौ बानवे, thirty point seven two, twelve point two eight eight. बेटा अगर इसका आप देखें तो ये वाला इसका पाँच बटे दो गुना दिख रहा है, नहीं नहीं दो बटे पाँच गुना दिख रहा है, देखो तो दो बटे पाँच गुना दिख रहा है। अगर आप इसको डिवाइड बाई इसको कर रहे हो तो दो बटे पाँच आ रहा है। बारह चौक अड़तालीस, बारह चौक अड़तालीस, पच्चीस पाँच, हाँ ठीक है, दो बटे पाँच आ रहा है। तो सबको अगर चेक करोगे तो इसका दो बटे पाँच, इसका दो बटे पाँच मिलेगा, सब दो बटे पाँच का चल रहा है। अगले वाले को अगर पिछले वाले से डिवाइड किया, अगले वाले को पिछले वाले से डिवाइड किया तो ये आ रहा है, अगले वाले को पिछले डिवाइड किया तो ये आ रहा है। तो इसका मतलब one ninety two into five, तो दो से पहले मल्टीप्लाई करो, चार, उन्नीस दूनी अड़तीस, बटे में पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच छः तीस, पाँच बटे चालीस, seventy six point eight, seventy six point eight आ जाएगा। ठीक, चलें आगे। अब एडीआई वाला पोर्शन देख लें हम लोग। हम्म?
Total average number of unsold article from all the shop. पहले है क्या ये? Pie chart shows the distribution of the same type of article in the various shops. हाँ, और टेबल में क्या दिखाएगा? रेशियो दिखाएगा सोल्ड और अनसोल्ड का टोटल नंबर ऑफ आर्टिकल। तो बेटर रहेगा बेटा निकालना, क्योंकि डेटा ऐसा दिया है। तो साढ़े बारह परसेंट एक बटे आठ, तो ये छः सौ आ जाएगा, और ये तीन बटे आठ अट्ठारह सौ, और ये एक बटा सोलह, सोलह तीन अड़तालीस तीन सौ, और ये अट्ठारह सही तीन बटे चार, अट्ठारह सही तीन बटे चार, यानी कि अठारह चौक बहत्तर, तिहत्तर चौहत्तर पचहत्तर बटे चार आ रहा है, यानी अड़तालीस सौ, यानी कि बारह चौक अड़तालीस, बारह सत्ते चौरासी, बारह पंजे साठ, नौ सौ परसेंट में ये कट जाएगा, तो ये नौ सौ आ रहा है। यहाँ पे आर्टिकल नौ सौ आ रहे हैं, परसेंट में एक बटा सौ कट जाएगा, अपने अपने तरीके से देख लेना। और ये एक बटा चार, एक बटा चार करेंगे तो बारह सौ, बारह चौक अड़तालीस, चेक करके देख सकते हैं अड़तालीस आ रहा है कि नहीं। अट्ठारह और छः कितना हो गया, चौबीस, चौबीस तीन सत्ताईस, सत्ताईस और नौ छत्तीस, छत्तीस और बारह अड़तालीस, ठीक है, ओके। क्योंकि डेटा आसान है इसलिए कैलकुलेट कर रहे हैं। अब रेशियो में बांट लीजिए, छः सौ को बांटेंगे तो सोल्ड और अनसोल्ड मिल जाएगा। तो यहाँ से हम डिवाइड करते चल रहे हैं, एक बार लिख देता हूँ फिर फटाफट हम लोग कर लेते हैं। पाँच तीन आठ, आठ से डिवाइड किया, आठ से डिवाइड करने पे एक रेशियो की वैल्यू यहाँ से मिल जाएगी, आठ सत्ते छप्पन, आठ पंजे चालीस, पाँच से मल्टीप्लाई किया तो पाँच पच्चीस पच्चीस, पाँच सत्ते पैंतीस, छत्तीस सैंतीस, तीन सौ पचहत्तर आर्टिकल सोल्ड हुए हैं और कितने अनसोल्ड रहे हैं, इंटू थ्री करो तो दो सौ पच्चीस, ठीक है ना। ये तरह एक दो में बांटो, तीन से डिवाइड करो तो छः आएगा, तो छः सौ और बारह सौ। अब डिवाइड बाई सिक्स करो तो छः पंजे तीस, पचास आएगा, तो पाँच पच्चीस पच्चीस, दो सौ पचास और ये पचास, पाँच चार नौ, नौ से डिवाइड करो तो सौ आएगा, ठीक है ना। तो पाँच सौ और चार सौ, सात पाँच बारह, बारह से डिवाइड करो तो ये भी सौ आएगा, और ये सात सौ और पाँच सौ। डेटा आसान था इसलिए फटाफट निकाल लिया। फटाफट कैलकुलेशन कर लेते हैं अब हम लोग। What is the total average number of the unsold article from all the shop. तो सबको जोड़ लो तो दो सौ पच्चीस अनसोल्ड वाला, दो सौ पच्चीस, बारह सौ, दो सौ पच्चीस, बारह सौ, पचास, चार सौ, पाँच सौ, पाँच, पाँच दो सात, दो दो चार, चार चार आठ, आठ पाँच तेरह, टू थ्री सेवन फाइव। क्या निकालना है? एवरेज। तो एवरेज के लिए डिवाइड बाई कितना करना है? पाँच। तो पाँच चौके बीस, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच पचे पच्चीस, चार सौ पचहत्तर।
ठीक है ना, कितना आ गया चार सौ पचहत्तर, four, four seventy five. Okay, चलें आगे, इसको हटा देते हैं, डिलीट नहीं करेंगे, क्या कारण, आगे यूज़ होना है इसको। तो नेक्स्ट वाला क्वेश्चन हमें क्या निकालना है, ratio between sold from shop A, shop A से सोल्ड, सोल्ड तीन सौ पचहत्तर है, अनसोल्ड फ्रॉम ई, ई से अनसोल्ड कितना है पाँच सौ है, ठीक है ना। तो कैंसिल आउट कर लीजिए, पच्चीस एक कम पच्चीस, पच्चीस पंजे, पच्चीस दूनी पचास, पाँच तीन पंद्रह, पाँच चौके बीस, पचास से कट रहा है। चलो तीन संबंधित चार आ रहा है, देख लो, वहाँ से डेटा उठा लिया है। आगे चला जाए। <clears throat> ये वाला difference between average of the sold article to the average of the unsold article from all the shopkeeper, sold और अनसोल्ड का डिफरेंस निकालना है। हम्म, तो हम सीधे सीधे देख लेते हैं डिफरेंस को। हम्म, तो अभी अभी हम लोगों ने जोड़ लिया था, चलो फिर भी तीन सौ पचहत्तर, छः सौ, दो सौ पचास, पाँच सौ और सात सौ, ये सोल्ड हो गया। अनसोल्ड कितना कितना था, दो सौ पच्चीस, दोबारा जोड़ रहा हूँ इसको, बारह सौ, फिर ये पचास, फिर ये चार सौ और फिर ये पाँच सौ। यहाँ का टोटल कर लो, पाँच, सात पाँच बारह, एक, छः तीन नौ दस दो बारह पाँच सत्रह और सात चौबीस। यहाँ कितना जोड़ा था, ये पाँच, ये पाँच दो सात, दो दो चार चार चार, आठ आठ पाँच तेरह एक, टू थ्री सेवन फाइव। अब यहाँ माइनस कर लो, पाँच माइनस पाँच जीरो, सात पाँच ये हो जाएगा और ये जीरो हो जाएगा, मतलब पचास। और एवरेज के लिए क्या करेंगे, डिवाइड बाई फाइव करेंगे तो एवरेज आ जाएगा दस, एवरेज दस आ गया, देख लीजिए average comes out to be ten. Okay, चलें अगला। By how much percent should article, so by how much percent sold article of B is more than unsold of D. तो sold of B unsold of D, तो सोल्ड ऑफ बी कितना है बेटा छः सौ, अनसोल्ड ऑफ डी कितना है, अनसोल्ड ऑफ डी चार सौ है। तो ये तीन संबंधित दो है, आप कंपैरिजन देख लो। Sold of B is, is by how much percent, तो कितना ज़्यादा है, एक, एक ज़्यादा किससे है, डी वाले से, यानी दो से, इंटू हंड्रेड।
यानी कि पचास परसेंट। परसेंटेज इंक्रीज निकालना था। ज़्यादा कितना है? एक और एक ज़्यादा कितने डी वाले से। चलें आगे, अगला। रेशियो निकालना है sold of C unsold of D. Sold of C निकालो यहाँ से बारह सौ पच, दो सौ पचास, और अनसोल्ड ऑफ डी, डी का अनसोल्ड कितना है? चार सौ। बस पाँच से काटिए, पाँच पच्चीस पच्चीस, पाँच अट्ठे चालीस, पाँच संबंधे आठ, ठीक है ना। चेक कर लीजिए, एक बार चेक करिए, ओके है ना। तो ये आज की एसटी के बारे में हम लोग की बातें हो गई, आज के एसटी के बारे में हम लोग की बातें हो गई, ठीक है। तो अगली एसटी में फिर से मिलेंगे हम लोग, तो उसके लिए आप लोग एसटी वगैरह देते रहिए, बार बार कहते हैं क्लास में, ठीक है ना। डिस्कशन के लिए हम लोग यहाँ पे हैं ही, सब लोग मिलकर आपके सामने ला ही रहे हैं सॉल्यूशन। बेहतर चीज़ों के लिए कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि और क्या बेहतर किया जा सकता है। ओके, आज के लिए इतना ही बच्चों, thank you, take care, bye.